तो आप सभी लोग का मेरे चैनल अन्पूर्णा सरवेश्वरी सुमन की रसुई में स्वागत है तो आज हम लोग मत्र पुलाओ बनाए जारें जो कि बहुत हैं देख लिए कैसे बनेगा अगर आप लोग नेमें चल कोब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रिस बनाची और यहां दाल चीनि और हमने यहां पर कालीमेब्स ले लिया और यहां पर खऴा लालए चाठो मेरे लिया है और हरय की ठीकर्फी सब्सक्राइब से अन्पूर्क होत उदए हैं सीबिल्दी श्लेई और यहँ बश्कुल बारिकाइब्स पॉर्म ए किसी से पुलाव बनाएंगे तो अब हम लोग तो यहां मैंने दो कप चाओल लिया है दो कप मतलब बोले तो यह 500 मेरा चाओल है और मैं इस चाओल को अब इस चाओल को हम लोग धोल लेते हैं और दो करके इसको 10-15 मेर तक पानी में छोड़ देंगे हमने कुकर गर्स पर चड़ा दिया है और कुकर थोड़ा गरम हो जाएगा तो इसमें हम लोग घी डालेंगे और अगर आपके पास घी नहों हो तो आप आप मटल प्लाब अच्छी से बना सकते हैं और घी है तो घी आप डाल सकते हैं घी का स्वाथ बहुत अच्छा आता है औ अच्छा प्रवाद यूज़ा दाल दिया है और तेजपत्ता जो हमने लिया था जितना भी हम मसाला लिये थे वह सब मैं इसमें डाल दूंगी और यह जो लाईची ती उसको भी आप डाल दिया है और यहां ख़ड़ा निर्च था उसको भी इंडाल देंगे और इसको प्रेपल मसाले में से खुश ब़ुआ है अब इसके बाद में जो हरा मिर्च है मैं उसको भी डाल दोगी इसमें तोड़ा जो यह एक्षे से घीमे चिज़ा है तो यह भी अच्छे से हो चुका है इसे हम लोग मतर है जो में दाल देगें और इस पहुआ कासा है मतर कुला सिज तो अब इसको थोड़ा सा एक दो मेर तक चला लेंगे हमारी मतर थोड़ी हो चुकी है दरब अब इसमें हम लोग जो हमने यहां पर चावल दोके रखा था वो चावल को हम इसमें डाल देंगे और हमने आप चावल डाल दिया है और अब इसको हम लोग अच्छे से चावल और मतर जो हमारा मसाला है अब इस सब को वड़ा सा एक दो मिनट के देंगे इसमें बढ़िया से हम लोग भूल लेंगे कि दो महीं दोंगी आगा अब आप्विए डोध गुंगों अब शुक्ता है अब इसमें को फाहिं दलना था चब है cure इसमें 3 गिलास पानी डालेंगे अगर हमने 1 गिलास पानी डाल दिया और हमने यहां पर बिलकुल 3 गिलास पानी डाल दिया है अब चार तरफ से बढ़िया से चाओर को चला लिए ज़ा लगा हुआ है इसमें हमको थोड़ा इंद धालना है कि ऑला में थोड़ा हलका ही नमख पड़ता है कि इसमें विलकुल आधी चमस्च नमख डाल दिया और अब इसको भी हम लोग को चला लिया है और दो मिनट तक हम इसको एसी छोड़ देंगे एक उबाल के आने सबस्ट कोण कर देंगे मटल पुला में जो है उबाल आ रहा है अब हम कूकर को बंद कर देते हैं और बस एक सीटी हम लगाएंगे और एक सीटी लगाने के बाद हम कूकर को खोलेंगे तो हमारा पुला बिल्कुल बढ़िया सा और अब इसको हम लोग उतार देते हैं अब हम कूकर खोल के देखते हैं तो हमारा पुलाओ तो बहुत सुंदर बन गया है और इसमें से खुच्बू बहुत अच्छी आ रही है अब हम लोग इसको अच्छी से मिक्स कर देंगे देखिए बिल्कुल बढ़िया सा पुलाओ बन चुका है हमारा मतल पुलाओ बिल्कुल बढ़िया सा अच्छा सा इसमें खुच्बू और बहुत ही टेस्टी इसका स्वाद भी आएगा तो पुलाओ को बरतर में निकाल लेती हूं मैं यहां पर और यह बहुत ही इसके अच्छी कुस्बू आ रही है और एकदम जटपट बन जाने वाला रेस्पी हमारा पुलाओ तयार है तो आप लोग भी जरूर इसको बनाईएगा और बनाने के बाद जरूर कमेंट करके बत अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें करें और मैंचल को सब्सक्राइब करें लोग फिर मिलेगे एक नहीं रेसिपी कसा तब तक के लिए धन्यवाइब